प्रेम से भोलिये ओम नमस्षिवाई सिव पंचाच्छरी स्तोत्र सिव पंचाच्छरी स्तोत्र जिसे पंचाच्छरी मंत्र भी कहते हैं जो नमस्षिवाई पर आधारित हैं सिव पंचाच्छरी स्तोत्र की रचना आधि गुरु संक्राचार जी ने की थी भगवान सीव का पंचाचर मंत्र नवशिवाय सेष्ट मंत्र है यह इस्तोत्र शिव सरूप का वरणन करता है स्रिष्टी पाँच तत्व से मिलकर बनी है स्रिष्टी के पंचाचर मंत्र से स्रिष्टी के पाँचो तत्व नियंत्रित होते हैं पंचाचर इस तोत्र का प्रतेक अच्छर एक तत्व का प्रतिनी दित्व करता है, नव अच्छर प्रिध्वी तत्व का, मौ अच्छर जल तत्व का, सी अच्छर अगनी तत्व का, वा अच्छर वायू तत्व का, और यव अच्छर आकास तत्व का प्रतिनी दित्व करता है इस मंत्र के प्यभाव से साधक को लौकी के ओं पारलौकिक सुक इच्छित फल तथा पूर्साथ की प्राप्ति होती है। इस मंत्र के जब से सभी दुख सभी कष्ट समाप्त हो जाते हैं। असकंद पुराण में कहा गया है कि महा मंत्र ओम नमस्टिवाय जिसके मन में वास करता है। उसके लिए बहुत से मंत्र, तीर्थ, यग्यव तप की क्या जरूरत है। इस मंत्र के स्रध्धापुर्वग्जाव से ही मनुष्य को पापों से मुप्ति मिल जाती है। यह मंत्र मोच प्रदाता और समस्त पापों का नास करने वाला है। जो भक्त सिव जी के समीप इस पवित्र पंचाचरिस्तोत का पाठ करता है। अधवा स्रमण करता है। वह सिव लोग को प्राप्त होता है और वहां सिव जी के साथ आनंद का भागी होता है। तो आईए भक्तों देवाधिदेव महादेव का इस्मरण करते हुए पंचाचरिस्तोत मंद शुरू करे। नागराज को हार स्वरूप धारण करने वाले ये तीन नेत्र वाले त्रिलोचन आप भस्म से अलंक्रित हैं। भस्म ही आपका अंगराग है। ये महेश्वर आप अनाधि एवं अनंद और सुद्ध हैं। अंबर को वस्त समान धारण करने वाले दिगंबर हैं। ऐसे अविनासी महेश्वर नौकार स्वरूप सीव जी को मेरा नमस्कार है। मंदाकनी नदी के जल से जिनकी पूजा होती है और चंदन के लेव से अलंक्रित किया जाता है। जो नंदी स्वर एवं प्रमत नात अधिगणों के स्वामी हैं। तथा सदा जिनको मंदार परवत से ट्राप्त पूश्पों बहुत प्रकार के पूश्पों द्वारा पूजा जाता है। ऐसे महेश्वर मौकार स्वरूप सीव जी को मेरा नमस्कार है। हे कल्यान स्वरूप सीव जी आप मागवरी के कमल मुख को प्रसंद करने के लिए सुर्य समान तेज प्रदान करने वाले, दच्च के यग्य का नास करने वाले, बैल चिन्न वाले धर्वध्वजधारी हैं। ऐसे निलकंध सीकार स्वरूप सीव जी को मेरा नमस्कार है। वसीष्ट, अगस्त और गौतम आदी, स्रेष्ट रिसी मुनियों ने तथा इंद्र आदी देवताओं ने जिन देवादी देव महादेव की पूजा की है। चंद्रमा, सुरियंग और अगनी जिन के नेत्र हैं। उन वाकार स्वरूप सीव जी को मेरा नमस्कार है। जिन्होंने यच्छ स्वरूप धारण किया है जो जटा धारी हैं। जो हाथ में पिना को धारण करने वाले हैं। आदि मध्य एवं अंतसे रहित सनातन तता दिव्य अंबर धारी हैं। ऐसे देव यवकार स्वरूप सीव जी को मेरा नमस्कार है। तो भगतों दोनों हाथों को उपर उठाते हुए बोलिए हरहार महादेव। श्रीशीव पंचाच्छर इस्टोत्र संपूण। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट करें ओम नमस्षिवाय। और मन सरूवर चैनल को लाइक शेर एंड सब्सक्राइब करना ना भूले। क्यां ये पाल आपको ये